हेलो एवरीवन, हम लोग आ गए हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के लास्ट पार्ट यानी क्वेश्चन नंबर फाइव पे। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट कर लेंगे। exercise 6.2 से कर रहे हैं, R D Sharma की बुक से, class 8 की, और चैप्टर है हमारा algebraic expressions and identities. आज हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि ये लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री का। चलिए देखते हैं, टेक अवे करना है यानी सब्ट्रैक्ट करना है आपको। तो आप सबसे पहले इस एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन को लिखेंगे। तो लिखते हैं हम three upon two A B minus seven upon four A C और minus five upon six B C. ठीक है, अब हम माइनस करेंगे चूंकि हमें टेक अवे करना है, और फिर ब्रैकेट में लिखेंगे two upon three A C, फिर minus five upon seven A B, फिर प्लस का two upon three B C. बस इतना ही हमें करना है। इसके बाद हम साइन चेंज करेंगे, three upon two A B as it is लिख दिया, फिर minus seven upon four A C लिख दिया और minus five upon six B C लिख दिया। फर्स्ट एक्सप्रेशन के साथ, एक्सप्रेशन के साथ हम कुछ भी नहीं करते हैं। सेकंड एक्सप्रेशन का साइन हमें चेंज करना होता है सब्ट्रैक्शन में। ठीक है, तो इसीलिए हमने ब्रैकेट में लिखा है। अब आप साइन चेंज करके विदाउट ब्रैकेट लिखिए, तो यहाँ हो जाएगा आपका minus two upon three A C, यहाँ minus minus plus five upon seven A B और फिर minus plus minus two upon three B C. ठीक है, आगे चलते हैं। अब हम लाइक टर्म्स को एक साथ ले आएंगे। एक ए बी है यहाँ पे और यहाँ है ए बी, तो लिख लीजिए three upon two A B और प्लस में ही है तो प्लस में ही लिख लेंगे five upon seven A B. कुछ नहीं करना है यहाँ पर हमें। अब हम यहाँ पे चूंकि माइनस बाहर रख रहे हैं और ब्रैकेट के अंदर ले रहे हैं, तो माइनस का हमें seven upon four A C चाहिए होगा, तो minus seven upon four A C हो गया। फिर यहाँ पे भी माइनस का two upon three A C चाहिए, तो हमें यहाँ प्लस लिखना पड़ेगा, plus two upon three A C, तभी ये प्लस माइनस माइनस हो पाएगा। ठीक है, आगे ये बच गया तो फिर माइनस लिखिए और यहाँ five upon six B C minus का तो हो गया। अब हमें फिर माइनस का चाहिए तो it means कि यहाँ पे फिर से हमें plus two upon three B C लिखना होगा। ठीक है, तभी प्लस माइनस माइनस का two upon three B C मिलेगा। चलिए नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। यहाँ क्या करेंगे हम लोग, ए बी कॉमन ले लेते हैं, इजी हो जाएगा हमारे लिए, three upon two plus five upon seven. फिर यहाँ पे ए सी कॉमन ले लेंगे, यहाँ हो जाएगा seven upon four plus nine, two upon three और यहाँ पर हम बी सी कॉमन ले लेंगे तो यहाँ बचेगा फाइव अपॉन सिक्स और प्लस टू अपॉन थ्री। इसमें सारे डिनोमिनेटर्स जो हैं डिफरेंट है, यानी सबको हमें एलसीएम लेकर ही सॉल्व करना है, ठीक है। करते हैं, चलिए यहाँ पे ए बी आप एज it is लिखिए, ब्रैकेट में आपका हो जाएगा एलसीएम 14 हो जाएगा, ठीक है। 14 एलसीएम 2 से 7 टाइम्स में डिवाइड किया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और प्लस सेवन से टू टाइम्स में टू फाइव जा टेन। फिर यहाँ A C as it is लिखिए और एलसीएम हो जाएगा आपका 12, ठीक है। तो 4 से 3 टाइम्स में थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन हो गया और 3 से 4 टाइम्स में तो फोर टू जा एट हो गया यहाँ पर, ठीक है। माइनस बी सी फिर हम ऐसे ही लिखेंगे और यहाँ आपका एलसीएम हो जाएगा 6, ठीक है। आप निकाल कर देखना, 3 से 1 टाइम में ये डिवाइड होगा और ये 2 टाइम में, यानी थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा। तो 6 के लिए क्वोशेंट तो 1 होगा तो यहाँ पे 5 लिख देंगे और यहाँ 2 यानी कि टू टू जा फोर, तो 4 लिख दीजिए, बस हो गया। आगे क्या करना है, इसको सॉल्व कीजिए, ये हो जाएगा आपका thirty one upon fourteen A B हो गया ये कंप्लीट। और यहाँ इसको प्लस करेंगे तो ट्वेंटी नाइन अपॉन ट्वेल्व होगा, माइनस साइन के साथ ही लिखेंगे हम twenty nine upon twelve A C और फिर यहाँ five plus four nine upon six और माइनस बी सी तो minus nine upon six B C. अच्छा यहाँ देखिए ये कैंसिल हो सकता है 3 से 2 टाइम्स में और ये 3 टाइम्स में, तो एक स्टेप और आपको लिख देना है thirty one upon fourteen A B minus twenty nine upon twelve A C और minus three upon two B C. बस ये है आपका फाइनल आंसर। एक ही क्वेश्चन था इस वीडियो में, मैंने एक ही लिया था क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 का लास्ट क्वेश्चन, और इसके साथ ही क्वेश्चन नंबर 3 कंप्लीट हो गया है exercise 6.2 का। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। तब तक के लिए ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय।